अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इंस्टेंट Breakfast Recipe जो कि मिनटों में बनकर तैयार हो जाती है। अचानक से आपको या फिर आपके बच्चों को भूख लगी हो और कुछ समझ में नहीं आ रहा हो कि ऐसा क्या बनाएं जो कि Healthy भी हो और टेस्टी भी हो, तो फिर आप ये ब्रेकफास्ट बना सकते हैं। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और इसमें एक tbsp डालेंगे तेल और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे वन बाय फोर कप दूध। नॉर्मल टेम्परेचर का उबला हुआ दूध है, आप फ्रिज का रखा दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी के साथ इसमें डालेंगे दो अंडे। अब हम डालेंगे इसमें कुछ powdered spices. One by four teaspoon कुटी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ मैं। वन बाय फोर टी स्पून डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर और आधा टीस्पून डालेंगे नमक, या फिर नमक मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से भी आप डाल सकते हैं। और हरे धनिया के पत्ते डालेंगे और अच्छी तरह से इसको फेंट लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें मैदा। वन बाय फोर कप मैं मैदा डाल रही हूँ। थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। आप इसकी जगह पर गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन गेहूं का आटा जब हम डालते हैं तो थोड़ा सा जो हमारा रेसिपी बनकर तैयार होगी वो थोड़ी सी हार्ड हो जाती है और मैदे से ये सॉफ्ट बनते हैं। तो आप चाहें तो गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं या फिर बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। इधर हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लेंगे और इनको स्लाइसेस में कट कर लेंगे। इसके जो स्लाइसेस हैं बहुत पतले भी मत काटिएगा, नॉर्मल जैसे कि सैलड में यूज़ करते हैं इस तरह से इसके स्लाइसेस काटेंगे। तो दोनों ही टमाटरों को हम गोल गोल स्लाइसेस में कट कर लेते हैं। और मैं आपको दिखाती हूँ इसकी थिकनेस। ये देखिए, इस तरह से इतना मोटा रखना है इनको। तो दूसरे को भी हम ऐसे ही काट लेंगे। अब हम एक पैन गरम कर लेंगे और इसमें एक tbsp तेल को गरम कर लेंगे। और जब तेल गर्म हो जाएगा हमें इसमें टमाटर के स्लाइसेस अरेंज कर देने हैं। एक के ऊपर एक ओवरलैप नहीं करेंगे, इस तरह से अरेंज करेंगे। मीडियम फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट पकाने के बाद हमें स्लाइसेस की साइड को बदल देना है और दूसरी साइड से भी इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। हमें टमाटर को हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है, बहुत ज़्यादा तो नहीं पकाना है, लेकिन हाँ सेमी क्रंची फॉर्म में ये होने चाहिए। मीडियम फ्लेम पर दूसरी साइड से भी एक से डेढ़ मिनट पकाने के बाद गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल लो कर देना है। और अब हमने जो बैटर तैयार करा था वो हमें इसके ऊपर पोर कर देना है इस तरह से। अब आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है और अब हम इसको ढक देंगे और ढक कर इसको पाँच से छः मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर पकाएंगे। बीच में इसको खोलिएगा नहीं, इसकी भाप में ये ऊपर से भी पक जाएगा। तो चार से पाँच मिनट के बाद इसको चेक करेंगे।
तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट के लिए मैंने इसको बिल्कुल धीमी आंच पर पकाया है और ऊपर से भी ये एकदम परफेक्टली डन है, यानी कि ऊपर से भी पक चुका है। इसकी साइड को बदलने की ज़रूरत नहीं है, ये ऊपर से भी अच्छे से पक जाएगा भाप के ज़रिए। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो इसी टाइम पैन में इसको सर्व कर सकते हैं, जैसे कि मैं कर रही हूँ। और अगर आप पैन में सर्व नहीं करना चाहते, इसको प्लेट से सर्व करना चाहते हैं तो मैं आपको इसका मेथड बताती हूँ आपको किस तरह से इसको प्लेट में सर्व करना है। आपको इसके ऊपर एक प्लेट रखनी है और इसको फ्लिप कर देना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं एकदम इंस्टेंट हमारा ब्रेकफास्ट बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं ये दूसरी तरफ से भी एकदम परफेक्टली डन है, अच्छे से पका है। तो बस अब ये सर्व करने के लिए रेडी है, इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो बस इस तरह से ये इजी और क्विक Breakfast Recipe बनकर तैयार है। ज़रूर से इसको ट्राई करिएगा, ये आपके घर में बच्चे, बड़े या फिर बुज़ुर्ग सभी को बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि ये जो ब्रेकफास्ट है ये एकदम माउथ मेल्टिंग ब्रेकफास्ट है, मुंह में जाकर जैसे घुल सा जाता है। बहुत ही इजी भी है, क्विक भी है और टेस्टी भी है। ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और मुझको बताइएगा आपका ये इजी ब्रेकफास्ट कैसा बना। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब के मत जाएगा। और मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।